कंसीडर कीजिए एक सर्किट, जहाँ इस सर्किट में एक बैटरी है और एक एलईडी बल्ब लगाया गया है और एक स्विच यहाँ प्रोवाइड किया गया है जहाँ से हम ऑन ऑफ करते हैं। अब जैसे ही हम यहाँ पर ऑन करते हैं स्विच तो ये एलईडी ग्लो करेगा और ऑफ करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। सिंपल, ये तो हम देखते हैं। बट यहाँ इस सर्किट में अगर थोड़ा सा चेंज लाया जाए, इस सर्किट में अगर एक सोलेनॉइड जैसा, यानी कि ये जो वायर है इसको थोड़ा सा कॉइल की फॉर्म में घुमा दिया जाए, सोलेनॉइड बन जाएगा। और उसी तरह से स्विच प्रोवाइड किया जाए, बैटरी प्रोवाइड किया जाए, एलईडी यहाँ पे लगाई जाए। अब हम ऑब्जर्व करते हैं ये दो सर्किट डिफरेंटली बिहेव करते हैं। पहले में जैसे ऑन किया स्विच तो लाइट ऑन हो जा रही थी, फुल करंट आ जा रहा था। इस केस में ये जो हमने सोलेनॉइड इंट्रोड्यूस कर दिया है, इसके कारण होता क्या है कि जैसे ही हम स्विच ऑन करते हैं तो कुछ टाइम के लिए, सिर्फ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए, 1-2 सेकंड के लिए, यहाँ पर ये जो बल्ब है इमीडिएटली ग्रो नहीं करता, यानी कि फुल लाइट नहीं देता। पहले थोड़ी लाइट, फिर थोड़ी और बढ़ती है, फिर थोड़ी और बढ़ती है, फिर थोड़ी और बढ़ती है। जैसे आपने डेकोरेशन के लिए या दिवाली पर जब हम बल्ब लगाते हैं वो जैसे धीरे धीरे ग्लो करते हैं। तो ये जो डिलेड ग्लो हो रहा है या करंट जो धीरे धीरे बढ़ रहा है, ये किस वजह से है, किसके कारण इस करंट को अपोजिशन मिल रही है, फुल करंट क्यों नहीं आ रहा? This is our first observation. फिर हम देखते हैं जैसे ही हम जब ये फुल ग्लो ले लेता है लाइट, हम इसे स्विच को ऑफ करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर स्विच के पास हमें एक स्पार्क मिलता है। This is our second observation. ये क्यों हो रहा है, दोनों चीजें क्यों हो रही हैं? इसका आंसर है due to the self induction. Self का मतलब खुद में ही, इंडक्शन रेजिस्टेंस जैसा लगता है, यानी कि करंट को एक रेजिस्टेंस मिल रही है, बट वो अब नॉर्मल रेजिस्टेंस नहीं है जो हम पढ़े थे, ये हो रहा है इंडक्शन के कारण। इसीलिए ये जो सोलेनॉइड हमने लगाया है इस सर्किट में, इसे रेजिस्टर नहीं बोल सकते, बट हम बोलते हैं इंडक्टर। अब हम इन दोनों ऑब्जर्वेशंस को एक्सप्लेन करते हैं और इनके रीजंस देखते हैं कि क्या क्या रीजंस हैं। फर्स्ट ऑब्जर्वेशन, जब हम स्विच ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो ग्लो हो रहा है, जो करंट पास हो रहा है, वो कम हो रहा है, यानी कि धीरे धीरे बढ़ रहा है, यानी कि ऐसा लग रहा है जैसे इसे कुछ अपोजिशन मिल रही है।
जब हम स्विच ऑन करते हैं तो करंट बिल्डअप होता है, यानी कि करंट एकदम से अगर 5 एम्पेयर जाना है इस वायर में तो सीधे 5 एम्पेयर नहीं होगा, कॉमन सेंस है, किसी टाइम 1 एम्पेयर होगा, फिर 2 एम्पेयर होगा, 3, 4 और फिर 5 पहुंचेगा। अब इस टाइम के दौरान ये फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स या 1-2 सेकंड्स के लिए जब करंट बिल्डअप हो रहा है उस टाइम ये इंडक्टर जो होगा इस पे मैग्नेटिक फील्ड जो होगी वो भी चेंज होगी, पहले 1 एम्पेयर के हिसाब से, फिर 2 एम्पेयर के हिसाब से। अब मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है तो हो गया ना चेंज, यानी कि d phi by dt हो गया, फ्लक्स चेंज हो रहा है टाइम के हिसाब से। अब हमने ये पता है कि लेंज़ लॉ में हमने देखा था जब हम इंड्यूस्ड ईएमएफ की डायरेक्शन बता रहे थे कि किसी भी सर्किट में अगर चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स मिलेगी, अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होती दिखेगी तो एक ईएमएफ इंड्यूस होता है और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, वो डायरेक्शन इंड्यूस्ड ईएमएफ की उस तरह होगी कि वो उस चेंज को अपोज कर सके, रेजिस्ट कर सके, उससे लड़ सके। तो यहां पर ये बैटरी करंट दे रही है इस तरफ, तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है कुछ ही सेकंड्स के लिए, उसके कारण मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगी और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने के कारण इंड्यूस हो जाएगा ईएमएफ। अब कोई और कॉइल नहीं है, खुद में ही हो रहा है इंड्यूस्ड ईएमएफ, यानी कि Self Induction हो रही है, खुद में ही अपोजिशन आ जा रही है सर्किट में, इसीलिए इसको Self Induction बोलते हैं। इसके कारण क्या होगा, डायरेक्शन क्या होगी इसकी, इसकी डायरेक्शन होगी अपोज करने की, यानी कि induced EMF opposite to applied EMF होगा। जिस हिसाब से जहां से करंट आ रहा है उस करंट को अपोजिशन मिलेगी। इसी के कारण हमारा जो बल्ब है वो धीरे धीरे ग्लो कर रहा है। बट इससे कितने टाइम तक हो सकता है, जब तक मैग्नेटिक फ्लक्स स्टेबल ना हो जाए, या कह सकते हैं जब तक करंट स्टेबल ना हो जाए। जब 5 एम्पेयर हो गया, इस इंडक्टर में मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो फिक्स हो गई, कांस्टेंट हो गई, अब इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस नहीं होगा, यानी कि फुल ग्लो आ चुका है लाइट का। So this explains our first observation, जब हमने देखा कि बल्ब जो है वो धीरे धीरे ग्लो हो रहा है। अब हम देखते हैं the second observation, जहां पर हमने देखा कि जैसे ही इसको ऑफ किया तो यहां पर हमें एक स्पार्क मिला। ये स्पार्क कहां से आ गया? हमने तो बैटरी को कनेक्शन हटा दिया है, तो ये स्पार्क कहां से प्रोड्यूस हो रहा है?
तो देखिए, जब हम ऑफ करते हैं तो हम एक और चीज करने की ट्राई कर रहे हैं, अगेन मैग्नेटिक फ्लक्स को एकदम से जीरो लाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं मैग्नेटिक फ्लक्स को। तो इसके कारण क्या होगा, अगेन लेंस लॉ, यानी कि जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगी इंड्यूस्ड ईएमएफ हो जाएगा। और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, डायरेक्शन होगी कि जिस हिसाब से उस डायरेक्शन में जाएगा करंट जहां पर हमें ऐसा लगे कि हम मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को अपोज कर पाए। यानी कि चेंज को अपोज करने का एक्शन क्या है, हम ऑफ कर रहे हैं, तो ये चाहेगा कि ऑन ही रहे, यानी कि करंट की दिशा में, यानी कि एक तरह से बैटरी की तरह ही काम करना शुरू कर देगा फॉर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स। ये क्योंकि बहुत कम टाइम में हो रहा है, क्योंकि हमने जस्ट स्विच ऑफ कर दिया, तो उसके कारण क्या होगा, जो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा वो ज्यादा होगा। ये फैराडे का सेकंड लॉ कहता है। तो उसके कारण यहां पर इंड्यूस्ड ईएमएफ यानी कि वोल्टेज बिल्डअप हो जाएगा। मतलब इस स्विच के अराउंड यहां पर अगर ये डायरेक्शन है तो यहां पर पॉजिटिव हो जाएगा और यहां पर नेगेटिव चार्ज एक्यूमुलेट हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा। और क्योंकि गैप कम है उसके कारण स्पार्क प्रोड्यूस हो जाएगा। सो this phenomena जो अभी हमने देखा, इसे हम बोलते हैं Self Induction, खुद में ही इंडक्शन कर लेना। इसे हम इनर्शिया ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी बोलते हैं, यानी कि चेंज के अगेंस्ट, यानी कि property of a material where it opposes the change in current in itself, खुद में ही, इसीलिए इसको इनर्शिया भी बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी का। हम यहाँ कह सकते हैं जो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, वो हो रहा है चेंज इन करंट की वजह से। जो करंट बिल्डअप हो रहा है या हम जीरो करने की कोशिश कर रहे हैं, जितना हम चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं करंट में, उतना ही हमारा चेंज होगा मैग्नेटिक फ्लक्स। तो हम कह सकते हैं induced EMF will be directly proportional to change in electric current. जितना करंट आप चेंज करेंगे, होना क्या है, करंट चेंज होने से क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा। तो पर जो बेस है वो किसकी वजह से हो रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज, क्योंकि करंट चेंज हो रहा है। तो हम लिख सकते हैं E is directly proportional to dI divided by dt, change in current in dt, इतने टाइम में। अगर अब इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल साइन को हटा दें तो हमें मिलेगा एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, और इसको हम डिनोट करते हैं कैपिटल L से। इसे क्या बोलें, रेजिस्टेंस बोलें? नहीं, क्योंकि ये इंड्यूस्ड ईएमएफ के कारण हो रहा है, इसे बोला जाता है इंडक्टेंस। इसके यूनिट क्या होंगे, यहीं से निकाल सकते हैं। Change in time seconds, change in current ampere, EMF क्या होता है वोल्ट। तो अगर दूसरी तरफ लिया जाए इसे तो क्या हो गया, volt second by एम्पेयर। तो इस तरह से हम इसके यूनिट लिख सकते हैं, बट इस वोल्ट सेकंड पर एम्पेयर को हम हेनरी से या कैपिटल एच से डिनोट करते हैं।